सोशल मीडिया के ऊपर आजकल लोग ज़्यादा एक्टिव हैं और जहाँ पे भीड़ होती है वहाँ पे फ्रॉड की संभावनाएँ भी बढ़ जाती हैं। सोशल मीडिया के थ्रू आपको मैसेज आया कि आपके मित्र ने आपसे कुछ पैसे की डिमांड की, आपने पेमेंट कर दी, बट रियल वर्ल्ड में जब आपका मित्र आपसे मिलता है तो वह कहता है कि उसने ऐसी कोई डिमांड आपसे नहीं की। आप कहते हैं आपने पेमेंट कर दी और वो कहता है उसे कोई पेमेंट रिसीव नहीं हुई। आप झट से अपना मोबाइल उठाते हैं और उसमें उसके द्वारा की गई डिमांड दिखाते हैं और फिर आपके द्वारा की गई पेमेंट। फेसबुक पर आजकल अक्सर ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है। दूसरे प्लेटफॉर्म भी इसमें शामिल है, पर सबसे ज़्यादा फेसबुक पे। रिसेंटली मेरे भी एक मित्र के साथ ऐसा ही हुआ। मुझे कैसे पता चला? जब मैं अपनी फेसबुक चेक कर रहा था उसी दौरान मुझे एक friend request आई उस मित्र की जो पहले से मेरी फ्रेंड लिस्ट में था। अब जैसे ही friend request आई, मैंने सोचना शुरू किया कि दोबारा से friend request क्यों, और फिर मैंने कुछ स्टेप्स फॉलो किए जिसकी सहायता से मुझे पता चला कि वो नई रिक्वेस्ट फ्रॉड है। इतनी ही देर में उस मित्र का फ़ोन मेरे पास आया और उसने मुझे बताया कि उसकी फेसबुक आईडी हैक हो गई है और उस आईडी से कुछ और फ्रेंड से पैसे की डिमांड की गई है। परंतु मैंने उसको कहा कि फेसबुक आईडी हैक नहीं हुई है, क्योंकि हैक होती तो वो लॉगिन नहीं कर पाता, परंतु वो आसानी से लॉगिन कर पा रहा था, अपनी पोस्ट अपडेट कर सकता था। हैक होने पर आप उसके अंदर लॉगिन नहीं कर पाएंगे, उसके पासवर्ड वगैरह चेंज हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पे नई फेसबुक आईडी क्रिएट की गई। अब बात आती है पैसे की। अब पैसे की डिमांड आई, पेमेंट कर दी गई, तो वहाँ पे गलती किसकी हुई? क्योंकि आपका जो मित्र है उसने पेमेंट कर दी है, परंतु जिसने पेमेंट मांगी थी, जिस फेसबुक, अ, नेम से फि-, अ, पेमेंट की डिमांड की गई थी, उसके पास कोई पेमेंट नहीं गई। तो ऐसे में गलती किसकी? आप भी नीचे कमेंट्स के अंदर लिख के बताइएगा कि गलती किसकी है, पैसे देने वाले की या पैसे मांगने वाले की। वेल, हम आगे चलते हैं और आप भी अंदाज़ा लगा पाएंगे यहाँ पे कि गलती किसकी है। अब यहाँ पे ऐसी स्थिति में ज़रूरी हो जाता है कि हमें ये पता होना चाहिए कि हमारी फेसबुक आईडी को सिक्योर कैसे किया जा सकता है, और अगर ऐसे किसी मित्र की friend request आती है तो उसकी फेसबुक आईडी को चेक कैसे करें। इसके लिए आप एक चीज़ ध्यान रखिए, फेसबुक का कोई भी अकाउंट क्रिएट होता है तो वहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, एक होती है फेसबुक आईडी और दूसरा होता है प्रोफाइल नेम।
अब यहाँ पे जो ध्यान देने की बात ये है कि प्रोफाइल नेम कुछ भी हो सकता है, फेसबुक आईडी एक ही बन सकती है, दूसरी आईडी सेम टाइप की आईडी क्रिएट नहीं की जा सकती, दैट इज नॉट पॉसिबल. तो इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ एक फेसबुक आईडी हो सकती है जो आपकी है, वो यूनिक है, वो फेसबुक आईडी दूसरी नहीं बनाई जा सकती। तो क्या बन सकता है? सिर्फ प्रोफाइल का नाम बदला जा सकता है या आपके नाम से कोई नई प्रोफाइल बनाई जा सकती है, परंतु उसकी आईडी अलग होगी। आइए मैं आपको दिखाता हूं कि यहाँ पे किस तरीके से फेसबुक आईडी और फेसबुक प्रोफाइल के अंदर क्या होता है और हमें कौन से स्टेप फॉलो करने चाहिए जब इस तरह की दिक्कतें हमारे सामने आएं, ताकि इस तरह के फ्रॉड करने वालों से हम अपने आप को बचा पाएं। परंतु आगे चलने से पहले एक काम ज़रूर कर लें, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद हर उस मित्र के पास ज़रूर भेजें जो आपकी फ्रेंड लिस्ट के अंदर है, ताकि इस तरह के फ्रॉड से खुद बचे और दूसरों को भी बचा सकें। तो चलिए अब एक एक स्टेप को देखते हैं कि किस तरीके से आपको इस तरह की सिचुएशंस में या अपनी आईडी को सिक्योर करना चाहिए। हर स्टेप इंपॉर्टेंट है, हर सेकंड इंपॉर्टेंट है, सो ध्यान से देखिएगा।
आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ये आईडी है और दूसरी आईडी ये है, दोनों ही सतपाल के नाम से बनाई गई है। अब क्या आप इनको देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सी आईडी डुप्लीकेट है और कौन सी आईडी ओरिजिनल है? आप इसको ए मान ले, इसको जो दूसरी आईडी है इसको बी मान ले, ये पहली आईडी है, ये दूसरी आईडी है। तो आप नीचे कमेंट्स के अंदर ज़रूर लिखें कि यहाँ पे इनमें से कौन सी आईडी फेक है, ए या बी। ये ए है, ये दूसरी आईडी बी है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कैसे पता चलता है। देखिए यहाँ पे अगर हम, क्योंकि अभी जनरेट की है तो ये सभी के पास फेसबुक के ऊपर friend request भेजेगा और friend request भेजेगा तो सीधी सी बात है अभी फ्रेंड लिस्ट में उतने आदमियों के नाम नहीं होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे 18 फ्रेंड्स हैं और इसके अंदर आप देखेंगे तो 632 फ्रेंड आपको नजर आते हैं। तो आप फ्रेंड लिस्ट में जाएं उसकी और फ्रेंड्स को चेक करें, उसमें ज़रूर आपके 2, 3 या 4 जानकार फ्रेंड होंगे और आप अपने इनमें से किसी मित्र को जानते हैं तो उसको भी कहिए कि वो अपने फ्रेंड्स भी इस लिस्ट में चेक करें। तो इससे क्या होगा, आप देखेंगे यहाँ पे ये फ्रेंड्स उनके बीच में बने होंगे, परंतु ये फ्रेंड्स उसकी लिस्ट में नहीं होंगे क्योंकि रिसेंटली, क्योंकि अभी जल्दी जल्दी बनी है तो ऐसे बहुत सारे धीरे धीरे करके फ्रेंड्स यहाँ पे आते जाएंगे। परंतु यहाँ पे आप लिस्ट देखेंगे तो टोटली आपको अलग तरह की लिस्ट दिखाई देगी। दूसरा क्या करें, अब यहाँ पे आप देखिए दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे अबाउट सेक्शन का। तो अबाउट सेक्शन में जाएं, और दोनों ही आईडीज़ में आप देखेंगे तो अबाउट सेक्शन में यहाँ पे देखिए कोई डिटेल नहीं है, और यहाँ पे आप अब अगर अबाउट सेक्शन देखते हैं तो यहाँ पे पूरी डिटेल्स उन्होंने अपनी भर रखी है। आप देख के इसमें अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सी डुप्लीकेट है और कौन सी ओरिजिनल आईडी यहाँ पे है। इसके अलावा और क्या चेक करें तो देखिए यहाँ पे अबाउट सेक्शन के अलावा भी कुछ इंफॉर्मेशन होती हैं जो आप चेक कर सकते हैं, जैसे सी फ्रेंडशिप को आप चेक करेंगे तो इन दोनों के बीच में आपको ज़रूर पोस्ट होंगी, आपके बीच में पुरानी जो पोस्ट होंगी वो यहाँ पे दिखाई देंगी, जबकि नई या हैक्ड आईडी है या जिससे आपकी डिमांड की जा रही है, पैसे की डिमांड की जा रही है, वहाँ पे कोई पोस्ट अवेलेबल नहीं है। अगर आप कोई भी टेस्ट नहीं करना चाहते तो ये छोटा सा टेस्ट तो आप कर ही सकते हैं। यहाँ पे आप जाएं, यहाँ पे जो तीन बिंदियां आपको दिखाई दे रही हैं वो आप कर सकते हैं। यहाँ से सी फ्रेंडशिप आप चेक करें और उससे आप पता लगा पाएंगे कि आपके और उसके बीच में क्या शेयरिंग हुई है अभी तक। यहाँ पे देखिए डिटेल्स दी गई हैं, details about that person, family and relation, contact, ये सारी चीज़ें आप ज़रूर चेक कर लें। बीच में कुछ चीज़ें आपको ज़रूर मिलेंगी यहाँ पे इंफॉर्मेटिव जो आपके और उसके बीच में होंगी। अब जब आपकी आईडी हैक हो चुकी है तो अब आपको क्या करना है, उस यहाँ पे हैक नहीं हुई है, ये चीज़ ध्यान रखें। हैक का मतलब है आप लॉगिन ही नहीं कर पाएंगे। अगर आप अपनी आईडी के ऊपर लॉगिन कर रहे हैं तो इसका मतलब वो हैक नहीं हुई है। यहाँ पे इसी की डुप्लीकेट आईडी बनाई गई है जिससे वो सारे फ्रॉड होने हैं जितने भी।
नाम कुछ भी रखा जा सकता है, नाम बदला जा सकता है, फोटो आपकी कैप्चर की जा सकती है और वो नई प्रोफाइल बना सकता है।
ये उन दोनों का प्रोफाइल सेटिंग्स पेज है। यहाँ पे एक ओरिजिनल है और एक डुप्लीकेट है। यहाँ पे मैं इसको नंबर वन कह देता हूँ और इसको नंबर टू। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो प्रोफाइल नेम है वो दोनों का एक जैसा है, परंतु अगर हम लिंक देखें या आईडी देखें, जिसको हम फेसबुक आईडी कहते हैं, ये फेसबुक आईडी है, तो यहाँ पे आप देखिए ये है बिट्टू जाबानतू डॉट सेवेंटी वन का समथिंग डिफरेंट, और यहाँ पे ये है सतपाल डॉट कौशल। ये ओरिजिनल आईडी है और ये फेक आईडी है, यानी कि जो डुप्लीकेट प्रोफाइल है वो। तो ये चीज़ आप चेक करें।
आप यूनिक है क्योंकि आपकी आईडी, तो यहाँ पे आप पिक्चर प्रोफाइल के नीचे अपनी आईडी भी लिख सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आपकी फेसबुक आईडी है, आपकी पहचान है, उससे इजी ये रहेगा या सिक्योरिटी ज़्यादा रहेगी कि आपकी प्रोफाइल के साथ-साथ आपकी फेसबुक आईडी भी दिखाई देगी, तो वहाँ पे फ्रॉड होने के चांसेस या मित्रों को भी आपको पता चल जाएगा कि वहाँ पे ये आपकी ओरिजिनल आईडी है। तो ऐसी स्थिति में आप हमेशा एक चीज़ ध्यान रखिए कि जब भी आपकी प्रोफाइल नई क्रिएट की जाती है, आईडी अलग है, मैं प्रोफाइल की अब बात कर रहा हूँ, आपके नाम की कॉपी की जाती है प्रोफाइल,
तो ऐसी स्थिति में क्या करें, आपकी जो डुप्लीकेट आईडी बनाई उसका तो आप कुछ कर नहीं सकते क्योंकि उसमें लॉगिन कर नहीं पाएंगे, बट जो आपकी ओरिजिनल आईडी है उसमें आप कुछ चेंज कर सकते हैं। क्या करें?
तो उस दौरान अपने फोटोज़, आपकी प्रोफाइल, पिक्चर प्रोफाइल, सारी चीज़ें चेंज कर लीजिए और कंटिन्यूअसली आप पोस्ट डालते रहिए, दिन में दो, तीन, चार, आप जितने भी। उससे क्या होगा, आपकी जो ओरिजिनल आईडी है, जो ओरिजिनल प्रोफाइल है, वो ज़्यादा एक्टिव रहेगी इन कंपैरिजन जो फ्रॉड प्रोफाइल थी उसके। तो इसलिए ज़्यादा पोस्ट डालिए उस दौरान और ऐसी पोस्ट डालिए जो रेलेवेंट हो, आपके मित्रों के साथ हो, ताकि ये लगे कि रियल मटेरियल आपके पास है और यही है। परंतु मित्रों के लिए वहाँ पे मैं बता ही चुका हूँ कि वो जब भी चेक करें friend request आए तो आपको आईडी ज़रूर चेक करनी चाहिए।
इसके अलावा कुछ सिंपल से स्टेप्स आप फॉलो कर सकते हैं। जो थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे हैं इसके ऊपर क्लिक करें और आप प्रोफाइल सेटिंग्स पेज के अंदर पहुंच जाते हैं, जहां पे आपको जो, अ, फेसबुक आईडी है वो दिखाई देगी। वो आपकी स्वयं की हो या मित्र की हो, दोनों ही केस में आपको नाम के साथ ये ऑप्शन दिखाई देती है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शंस आप देखेंगे, देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है फाइंड एंड रिपोर्ट प्रोफाइल। तो अगर आपको लगता है कि ये आपके friend की नहीं है, इस, अ, आईडी के साथ कुछ दिक्कत है, तो आप इसके ऊपर क्लिक करें और इसको रिपोर्ट करें। आप रिपोर्ट कर सकते हैं फेक अकाउंट के लिए, फेक नेम के लिए, पोस्टिंग इनअप्रोप्रिएट थिंग्स के लिए, यानी कि जो भी आपको गलत लगता है कुछ फेसबुक पे हुआ है, तो आप यहाँ पे जाके फेसबुक को रिपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे फेक अकाउंट क्रिएट किया गया है तो आप फेक अकाउंट का रिपोर्ट करें। अगर नाम, जैसे यहाँ पे हमने देखा नाम बदला गया था, फेक नाम यहाँ पे रखा गया है, तो हम, अ, फेक नेम के ऊपर रिपोर्ट करते हैं। यहाँ पे जैसे ही हम रिपोर्ट करते हैं तो होगा क्या, does this go against our community standards, ये फेसबुक पूछेगा कि क्या ये कम्युनिटी स्टैंडर्ड के अगेंस्ट है, तो यस कीजिए और उसके बाद आप सबमिट कर दीजिए। यहाँ पे सबमिट करेंगे तो यहाँ पे जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो जाएगी और उसके बाद जो डिसीजन आएगा कुछ टाइम के बाद वो आपके सामने दिखाई देगा। उसके अलावा भी आप कुछ चीज़ें कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे ब्लॉक दिया गया है, जो भी फेक नेम से आईडी बनाई गई थी उसको आप ब्लॉक कर सकते हैं। ऑप्शन है यहाँ पे अनफॉलो का, अनफॉलो कर सकते हैं। ब्लॉक का मतलब उसकी कोई भी डिटेल्स, कोई भी चीज़ें होंगी वो आपसे कांटेक्ट नहीं कर पाएगा, आपको मैसेज नहीं कर पाएगा। अनफ्रेंड करना चाहें तो वहाँ पे आप इनको अनफ्रेंड कर सकते हैं। अनफ्रेंड का भी असर ये होगा कि आपकी वो फ्रेंड लिस्ट में नहीं रहेगा, आपको मैसेज नहीं कर पाएगा, आपके फ़ोटो वगैरह वो नहीं देख पाएगा। तो जो फेक नेम से आईडी है उसको आप ब्लॉक करें, अनफॉलो करें और यहाँ पे अनफ्रेंड भी करें।
इस तरीके से आप खुद तो अपने आप को सेफ रख ही सकते हैं, बल्कि दूसरे लोगों को भी अपने इस तरह की दिक्कतों से बचा सकते हैं। तो रिपोर्ट ज़रूर करें इस तरह की अगर आपको कोई भी आईडी दिखाई देती है या आपके साथ पहले कभी इस तरह की चीज़ें हुई हैं।
आप अपनी पिक्चर प्रोफाइल को भी सिक्योर कर सकते हैं। वो मोबाइल के ऊपर फीचर अवेलेबल है, बहुत सिंपल है। आपकी जो प्रोफाइल पिक्चर है आप उसके ऊपर जब प्रेस करेंगे तो वहाँ पे आप देखेंगे कि नीचे ऑप्शन आता है और इस तरीके से वहाँ पे आप अपनी प्रोफाइल फ़ोटो को लॉक कर सकते हैं। उससे क्या होगा कि आपकी जो प्रोफाइल है उसकी फ़ोटो कोई कैप्चर नहीं कर पाएगा और उसकी डुप्लीकेट फ़ोटो अपलोड नहीं कर पाएगा। तो इस तरीके से भी आप अपनी प्रोफाइल को सिक्योर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने देखा कि कुछ स्टेप्स फॉलो करके हम अपने आप को और अपने मित्रों को सिक्योर कर सकते हैं और ख़ुद भी इस तरह के फ्रॉड से बच सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो अपने हर मित्र के पास, हर फैमिली मेंबर के पास ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इस तरह के फ्रॉड से बच सकें और दूसरों को भी ऐसे फ्रॉड से बचा सकें। So stay safe, thank you very much.